Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज का हमारा topic arylation of aromatic compounds by diazonium salts. ठीक है, means arylation of aromatic compounds by diazonium salt, मतलब Aromatic कंपाउंड का आपको अगेन Arylation करना है, मतलब उसमें फिर से Aromatic रिंग अटैच करनी है। ठीक है, तो कैसे होता है देखिए। When diazonium salt solution is made alkaline, the aryl portion of the diazonium salt can coupled with another aromatic ring. ठीक है, क्या करना है, Diazonium सॉल्ट लेना है अल्कलाइन सॉल्यूशन में, तो क्या होता है, जो Diazonium सॉल्ट का जो Aromatic पार्ट है ना, वो किसी दूसरी Aromatic रिंग के साथ कपल्ड हो जाता है। समझ में आया? Diazonium सॉल्ट का Aromatic पार्ट दूसरी Aromatic रिंग के साथ कपल्ड हो जाता है। क्लियर हुआ? This reaction is known as the Gomberg और Gomberg Bachmann reaction. चलिए तो रिएक्शन देख लेते हैं, फिर इसकी मैकेनिज्म के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों देखो, रिएक्शन आपका सिंपल ये है, ये आपका मैं यहाँ पर कोई Diazonium कंपाउंड ले लेता हूँ, ठीक है, और इसको किसी दूसरी Aromatic, सिंपल Aromatic के साथ ले लेते हैं, जैसे मैंने यहाँ ले लिया टोलुइन, ठीक है, और बेसिक मीडियम में लेना है और इनको क्या होना है, आपस में कपल्ड हो जाना है। ठीक है, तो ये कपल्ड हो जाएंगे, मतलब Diazonium सॉल्ट का जो Aromatic पार्ट है वो इस वाली रिंग से आके कपल्ड हो जाएगा, लाइक this C H three. ठीक है, और बाकी बाई प्रोडक्ट भी होंगे, उसकी हमें ज़रूरत फिलहाल नहीं है। क्लियर हुआ? तो ये रही आपकी बच्चों मेन रिएक्शन। अब इसकी मैकेनिज्म देखते हैं ये कैसे हुआ। देखिए मैकेनिज्म, मैकेनिज्म में स्टेप फर्स्ट, ठीक है, सबसे पहले आपने क्या करना है, जो आपका Diazonium सॉल्ट है ना, उसकी रिएक्शन इस बेस के साथ करानी है। ठीक है, तो ये हो जाएगा कुछ हमारा like N triple bond N positive, ठीक है, सॉल्ट फॉर्म में ले रहा हूँ मैं इसको, ठीक है, एक्स निगेटिव की जरूरत नहीं है, उसको मैंने हटा दिया, ये रहा। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, इस बॉन्ड की ब्रेकिंग को जिस तरीके की होती है, नाइट्रोजन की साइड को होगा, ऑब्वियस सी बात है, उसमें प्लस चार्ज है, तो अब ये ना, क्या देखो क्या होगा, प्लस चार्ज रिमूव हो जाएगा, ठीक है, और then इसका अटैक इधर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब उस नाइट्रोजन में प्लस चार्ज आ गया है। तो ये रहा एन डबल बॉन्ड एन, और एन के साथ क्या आ जाएगा बच्चों आपका ओ एच, ये रहा इसके लोन पेयर्स। क्लियर हुआ, ये बना। नेक्स्ट स्टेप, स्टेप टू, ठीक है, ऐसे दो मॉलिक्यूल्स आपस में क्या होंगे, एक एच टू मॉलिक्यूल को एलिमिनेट करेंगे और कपल्ड हो जाएंगे, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, देखिए double bond N O H और plus H O N double bond N ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ से आपको एक एच टू को एलिमिनेट कर देना है और जो बचा कुचा है, बचा कुचा आइटम उसको आपस में क्या करना है, कपल कर देना है। तो देखो यहाँ से माइनस एच टू ओ और यहाँ बना देते हैं, ये देखिए N double bond N O H, देखो एच टू और ओ एच और एच निकल गया, तो क्या बचा डायरेक्टली यहाँ पे oxygen N double bond N और एन के साथ फिर से एक Aromatic रिंग। क्लियर हुआ? ठीक है। Then step three, अब ये कंपाउंड आपका ब्रेक होगा और ये एन टू रिलीज करेगा, ठीक है, और बेंजीन का रेडिकल बनाएगा। ये देखिए, ठीक है, अब दिख रहा है, ठीक है। तो कैसे ब्रेक होता है देखिए, कुछ इस तरीके से ये बॉन्ड रेडिकली ब्रेक हुआ और सिमिलरली सेम टाइम ये बॉन्ड रेडिकली ब्रेक हुआ। देखो नाइट्रोजन के पास भी रेडिकल आ रहा है, इस नाइट्रोजन के पास भी, तो क्या बना लेंगे दोनों मिलके एन टू, और एक रेडिकल आपका ये बन गया बेंजीन का रेडिकल प्लस एन टू और प्लस रिमेनिंग पोर्शन क्या है इसका, ये रहा बेंजीन, बेंजीन के ऊपर एन डबल बॉन्ड एन और उसके साथ ओ रेडिकल। क्लियर हुआ? ठीक है ना। चलिए then step four, ठीक है। अब यहाँ से आपका प्रोडक्ट बनने की शुरुआत। तो ये रहा आपका बच्चा बेंजीन रेडिकल, ठीक है। अब आप अपनी दूसरी टोलुइन मॉलिक्यूल जो हमने लिया था उसको ले आते हैं। तो सबसे पहले बच्चों ये रहा हमारा एक बेंजीन का रेडिकल और प्लस ये रहा हमारा सी एच थ्री, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले देखो अब इस रेडिकल की प्रेजेंस में इस बॉन्ड का भी रेडिकली क्लीवेज होता है लाइक this, और ये रेडिकल रेडिकल आपस में बना लेंगे बॉन्ड, तो ये कुछ ऐसा, ये देखो सिंगल बॉन्ड कहाँ आ गया, सीधे रिंग के पास, और रिंग में क्या है देखो ये रेडिकल है। अब देखो यहाँ पर रेडिकल है ना इस कार्बन पे, इस कार्बन रेडिकल को कौन ब्रेक करेगा, ये कुछ इस तरीके से, तो ये डबल बॉन्ड ये बन जाएगा और रेडिकल आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, सी एच थ्री, और ये बॉन्ड एच सच है जैसा था, और यहाँ पर कौन होगा, एक हाइड्रोजन। इतना क्लियर हुआ ना, ठीक है, क्लियर। अब आप चाहो तो इसको आगे बढ़ा लेते हैं, एक स्टेप कम हो जाएगा क्योंकि ज़्यादा लंबी हो जाएगी अदरवाइज रिएक्शन। देखिए अब आपको क्या करना है यहाँ पर, इसको ये देखिए, अब आपका देखो यहाँ पे क्या बना था आपका ये वाला, ठीक है, रेडिकल, और इसका तो अभी हमने यूज़ नहीं किया, अब इसका यूज़ होगा like O radical N double bond N, और एन के साथ कौन होगा आपका बेंजीन की रिंग, ठीक है। ये ऑक्सीजन रेडिकल क्या करेगा, इस बॉन्ड को भी रेडिकली क्लीव करवाएगा इस तरीके से, ठीक है। ये देखो अब देखो क्या हुआ, एक रेडिकल इस कार्बन में बन गया, है ना। अब ये रेडिकल और इस बॉन्ड का रेडिकली बॉन्ड और एक रेडिकल ये और एक रेडिकल इस वाले कार्बन पे, ठीक है। तो क्या बनेगा देखो ध्यान से, कुछ इस तरीके से देखिए। अब ये सी एच थ्री वाला रेडिकल और इसके एडजेसेंट कार्बन रेडिकल क्या बना लेंगे आपस में, डबल बॉन्ड। ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो चुका है डबल वाला, तो एक रेडिकल तो बॉन्ड बना लिया और एक रेडिकल इस वाले कार्बन पे और एक रेडिकल उस कार्बन है जहाँ से आपकी रिंग अटैच्ड है, मतलब इस वाले कार्बन पे। तो ये भी क्या बना लेंगे, रेडिकल, और यहाँ ऑलरेडी डबल बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे एच था वो कहाँ चला गया, एच इसके साथ, देखिए ये हो जाएगा आपका क्या, एन डबल बॉन्ड एन, और एन के साथ क्या है, ओ रेडिकल, और ओ के साथ कौन आ गया बच्चों यहाँ पर, एच आ गया है। क्लियर हुआ? तो ये रहा आपका बच्चों इसका मेन प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये आपका प्रोडक्ट था, क्लियर हुआ? आप रिएक्शन के स्टार्टिंग में देख सकते हो, देखो ये हमारी रिएक्शन, ये रहा आपका प्रोडक्ट, मेन रिएक्शन का प्रोडक्ट, ठीक है। और फाइनली हम आपके इसको प्रोडक्ट में पहुँच गए, ठीक है। ये हमारा मेन प्रोडक्ट, क्लियर है, ठीक है ना। तो इसे यही क्या था बच्चा आपका, arylation of aromatic compound by diazonium salt. इसमें हम और भी रिएक्शंस बच्चों की पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे इसमें हमारे पास गेटरमान रिएक्शन, सैंडमेयर रिएक्शन, ठीक है। चलिए तो इस, इस वाले लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं। इसके बाद और एग्जाम्पल्स हैं तो इसको हम लोग फिर बाद में नए लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे।